हेलो एवरीवन, तो इस वीडियो के अंदर आप सीखेंगे कि React जेएस के अंदर form handling कैसे की जाती है, फॉर्म की वैलिडेशंस कैसे की जाती हैं और ये सब काम हम जो करने वाले हैं without using any third party library. तो देखिए, लाइब्रेरीज यूज़ करना कोई गलत बात नहीं है, बट द थिंग इज़ कि अगर आपके पास एक ही फॉर्म है या फिर बहुत कम आपका काम है वैलिडेशंस का या फिर फॉर्म क्रिएट करने का आपके प्रोजेक्ट में, आपको एक ही फॉर्म हैंडल करना है, दो ही फॉर्म हैंडल करना है, तो इट्स बेटर कि आप कस्टम कोड लिख के वो काम कर लीजिए, क्योंकि ये सारी जो भी वैलिडेशंस आप एक Third Party library के थ्रू करेंगे वो सब बहुत ईजीली आप जो है अपना कस्टम कोड लिखकर भी कर सकते हैं, जो कि हमारी इस वीडियो का पर्पज़ है और मैं आपको सिखाने भी वाला हूँ। तो गाइस, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने एक जो है फॉर्म यहाँ पर क्रिएट कर रखा है जिसकी वैलिडेशंस हम करेंगे। इस वीडियो के अंदर हम यही सारी फील्ड जो है कवर करने वाले हैं। तो यहाँ पर हमारे पास एक यूज़र नेम की फील्ड है, एक email, password and confirm password. तो यहाँ पर हमने जो है प्रॉपर एरर हैंडलिंग कर रखी है, लाइक वेनेवर जब भी हमारे पास यहाँ पे करो कोई एरर आएगा, so we are showing a proper error message here below this field, ठीक है ना। सारी फील्ड्स के नीचे हम जो है हमारा एरर मैसेज दिखाने वाले हैं। देखिए, जैसे कि मैंने यहाँ पर इसके ऊपर क्लिक करा, but without filling I am going to the next field, okay, तो हमारा एरर थ्रो हो जाएगा यहाँ पर। एंड ये सारी ये वाली जो वैलिडेशन है ये सभी फील्ड्स के लिए, अगर मैं विदाउट फिल करे किसी नेक्स्ट फील्ड पर जाऊँगा तो हमारा एरर थ्रो होगा, यू कैन सी, ओके. और अब यहाँ पर आप मैसेज भी देख सकते हैं, इसके अंदर क्या वैलिडेशन है, user name should be three to sixteen characters and should not include any special character, ठीक है। तो यहाँ पर मिनिमम थ्री कैरेक्टर्स होने चाहिए। Let's check it, A B C. तो देखिए हमारी यहाँ पर एरर मैसेज जो है वो चला गया है। अगर मैं इसको सिक्सटीन से ज़्यादा कर दूँ, यू कैन सी फिर से हमारा एरर मैसेज आ गया है। अगर मैं इसको एग्जैक्ट सिक्सटीन रखूँ आ, तो देखिए हमारा एरर मैसेज फिर से चला गया। और ईमेल के लिए भी हमने हमारी प्रॉपर वैलिडेशंस कर रखी हैं। Let me just show you. मैंने टेस्ट लिखा, मैं बाहर आया तो देखिए अभी हमारा जो एरर मैसेज है वो नहीं गया। एट द रेट मैंने ऐड करा फिर भी नहीं गया। But if I give proper email ID यहाँ पे देखिए, तो अब यहाँ पर जो है हमारा मैसेज नहीं है। तो देखिए पासवर्ड के अंदर भी हमारी जो वैलिडेशन है वो प्रॉपरली एडेड है। You can see these are the rules which we have to follow. तो यहाँ पे पासवर्ड होना चाहिए हमारा आठ से बीस कैरेक्टर के बीच में, ओके। और ये इंक्लूड होना, इसके अंदर मिनिमम एक कैरेक्टर होना चाहिए, मिनिमम एक नंबर होना चाहिए और एक स्पेशल कैरेक्टर होना चाहिए, ठीक है। तो आपने देखा ही होगा, आप कहीं पर साइन अप करते हो किसी भी वेबसाइट वगैरह में तो ज़्यादातर आजकल यही स्टैंडर्ड फॉर्मेट चल रहा है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर पासवर्ड ले रहा हूँ S H A at the rate one two three four five, okay. और यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हमें एग्जैक्ट यही वाला पासवर्ड नीचे मैच करवाना है, ठीक है। तो ये क्या रहेगा, S H A at the rate one two three four five. देखिए अगर मैं फाइव रिमूव कर दूं फिर से आ गया, फाइव ऐड करा तो चला गया। तो देखिए गाइज यहाँ पर हमारी प्रॉपर एरर हैंडलिंग है। तो यही वाली एरर हैंडलिंग अब हम करेंगे। आ, इसके लिए हम कोड लिखना स्टार्ट करेंगे, बस उससे पहले चलते हैं हमारे डेस्कटॉप स्क्रीन में और एक प्रोजेक्ट क्रिएट कर लेते हैं। मैं यहाँ पर एक फोल्डर क्रिएट कर लूँगा जिसमें हमारा प्रोजेक्ट रहने वाला है और इसका नाम रहेगा react फॉर्म। और इस फोल्डर को हमें ओपन कर लेना है विजुअल स्टूडियो कोड में।
और उसके बाद हमें यहाँ पर ये आइकन्स मिलेंगे, इस पर हमें क्लिक करना है और हमें आ जाना है हमारे टर्मिनल टैब में। तो गाइज यहाँ पर आके हमें हमारा एक जो है react का प्रोजेक्ट क्रिएट कर लेना है। तो मैं react प्रोजेक्ट क्रिएट करने के लिए यूज़ करने वाला हूँ वीट, और उसके लिए कमांड रहेगी npm create vite at the rate latest and यहाँ पे मुझे दे देना है डॉट, क्योंकि मैं यहाँ पे प्रोजेक्ट का कोई नाम नहीं देना चाहता। देन उसके बाद हम यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे React, then JavaScript and you can see हमारा प्रोजेक्ट जो है हमारी सेम डायरेक्टरी पर क्रिएट हो गया। जो हमने डॉट दिया था तो उससे बेसिकली क्या होता है कि हम हमारी जिस भी करंट डायरेक्टरी में है ना उसी डायरेक्टरी के रूट पर हमारा प्रोजेक्ट क्रिएट हो जाता है। अगर मैं वहाँ पर एक फोल्डर का नेम देता तो यहाँ पर इस फोल्डर में एक और फोल्डर क्रिएट हो जाता, उस फोल्डर के अंदर हमारा ये पूरा प्रोजेक्ट होता। तो गाइस अब इस प्रोजेक्ट को रन करने के लिए हम यहाँ पर कमांड रन करेंगे npm run dev। तो यहाँ पे आई ओके तो गाइज यहाँ पर पहले हमें जो है npm i करना पड़ेगा, क्योंकि देखिए अब आई अभी हमारे पास यहाँ पर नोड मॉड्यूल्स नहीं है, तो node modules node modules install करने के लिए आपको npm install लिखना पड़ेगा, इंस्टॉल या आई कुछ भी लिख सकते हैं आप। तो ये थोड़ा सा टाइम लेगा, हमारे सारे यहाँ पर नोड मॉड्यूल्स उसके बाद आ जाएंगे, देन उसके बाद हम इजीली हमारा प्रोजेक्ट जो है रन कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कि ये प्रॉपरली हमारे सारे नोड मॉड्यूल्स यहाँ पर जो है ऐड हो चुके हैं। अब हम जो है हमारा प्रोजेक्ट रन करने के लिए कमांड लिखेंगे npm run dev and इस कमांड से हमारा जो प्रोजेक्ट है वो रन हो जाएगा इस URL पे। You can see अगर आपका मैनुअली रन नहीं हो रहा है क्लिक करने पे तो आप जो है यहाँ से इसको URL को कॉपी करके अपने ब्राउज़र के अंदर हिट कर सकते हैं। तो देखिए गाइज यहाँ पर आप भी आई होप इसी स्टेज पर पहुँच चुके होंगे, आपको भी ये स्क्रीन दिख रही होगी। और यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आपके केस में ये जो वीट प्रोजेक्ट है रन नहीं हो रहा है तो आप नॉर्मल react प्रोजेक्ट भी क्रिएट कर सकते हैं, क्योंकि फाइल्स जो है हमारी ऑलमोस्ट फाइल स्ट्रक्चर सेम रहने वाला है। ठीक है, ये बस मैंने वीट इसलिए वीट react मैंने यहाँ पर इसलिए क्रिएट की है क्योंकि इसके अंदर कुछ फालतू की एडिशनल फाइल्स वगैरह नहीं आती हैं, हम डायरेक्टली जो है हमारी फाइल्स के अंदर जाके काम कर सकते हैं। तो अब यहाँ पर हम ओपन करेंगे हमारी app.jsx और यहाँ पर ये जितना भी कोड दिख रहा है एडिशनली इन सबको मैं कर दूंगा remove and let me just change the indexing here. ये करने की आपको ज़रूरत नहीं है। और यहाँ पर मैंने इसको कर लिया है सेव और यहाँ पर मैं डाल देता हूँ app, then app dot C S S file खोलेंगे और ये सारी सी एस एस हम कर देंगे रिमूव। इवन ये जो सी एस एस फाइल है इसकी हमें ज़रूरत नहीं है, ये भी आप रिमूव कर दीजिए। देन इसको सेव कर लीजिए और ये जो ऐप सी एस एस है इसको हम कर देंगे डिलीट। देन उसके बाद ये जो हमारी main main dot J S X में हमें कुछ भी नहीं करना है। एक बार चलते हैं ब्राउज़र के अंदर और यहाँ पर देख लेते हैं। ठीक है, तो हमारी ऐप यहाँ पर आ रही है, नाइस। देन उसके बाद हम जो है एस आर सी फोल्डर के अंदर एक फ़ोल्डर क्रिएट करेंगे। फोल्डर का नाम रहेगा हमारा फॉर्म फील्ड्स। तो इसके अंदर हमारी आ, पहली फील्ड क्या रहने वाली है, input, input dot J S X. तो ये हमारा कंपोनेंट है, इसका जो फर्स्ट लेटर है वो हम कैपिटल में लेंगे आई, एंड ये हमारा कंपोनेंट क्रिएट हो गया। और इसी के अंदर हम एक सी एस एस फाइल भी क्रिएट कर लेंगे सेम फॉर्म फील्ड्स फोल्डर के अंदर। तो हमारी जो एस वो सी एस एस फाइल रहेगी उसका नाम है स्टाइल, देन इसका नाम वो इसका एक्सटेंशन है सी एस एस। ओके, अब गाइज आपको जो है एक लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन के अंदर, Gist लिंक, उसको आपको ओपन कर लेना है। Let me just open the same link here. तो जब आप उस लिंक को ओपन करेंगे तो यहाँ पर आपको ये कुछ फाइल्स दिखेंगी, ठीक है। तो ये सारी सी एस एस हमें कॉपी कर लेनी है। पहले तो ये वाली index dot C S S की सी एस एस हम कॉपी करेंगे, क्योंकि गाइज ये वाला जो हमारा प्रोजेक्ट है ये बेसिकली फोकस्ड होगा हमारा फॉर्म की वैलिडेशन के ऊपर, ठीक है। तो इसके अंदर हम सी एस एस नहीं लिखेंगे, हम जो है हमारी सारी सी एस एस ऑलरेडी मैंने यहाँ पर डाल दी है Gist में, इसको हमें बस कॉपी करके यहाँ पर पेस्ट कर लेना है। ये वाली सारी सी एस एस हमें कर देनी है रिमूव इंडेक्स डॉट सी एस एस में से, और इसको हम कर देंगे यहाँ पर पेस्ट। देन इसको हम कर लेंगे सेव। इसके अंदर अब हमें कुछ भी नहीं करना, और अब ये जो स्टाइल डॉट सी एस एस है इसकी सी एस एस भी हमें यहाँ पर मिल जाएगी। तो यहाँ पर ये भी मैंने सारी कॉपी कर ली है, और अब मैं चाहूँगा हमारी style dot S C S S file में, और इसको भी यहाँ पर पेस्ट करके सेव कर लूँगा। देन उसके बाद ये जो हमारा input dot J S X है इसके अंदर हम एक कंपोनेंट क्रिएट करेंगे R A F C E command के थ्रू। तो अगर ये कमांड आपके लिए काम नहीं कर रही है दैट मीन्स कि आपने जो है ये वाला ई एस सिक्स सिंटेक्स ये एक्सटेंशन इंस्टॉल नहीं कर रखा है, तो आप इसका नाम सर्च करके E S seven plus React Redux Redux और React नेटिव स्निपेट्स ये आप जो है इंस्टॉल कर सकते हैं। जैसा कि आपने अभी देखा कि मैंने R A F C command में आपको दोबारा दिखा देता हूँ, मैंने आर ए एफ सी किया और यहाँ पर हमारा जो React Component है फंक्शनल कंपोनेंट वो क्रिएट हो गया, ठीक है। तो मैं अपने कोड को कर लूँगा अब यहाँ पर थोड़ा सा जूम ताकि आपको देखने में आसानी हो और कोड आपके लिए रीडेबल हो जाए। देन उसके बाद हम यहाँ पर इंपोर्ट कर लेंगे हमारी C S S file. Import same directory में है हम, तो हमारी सी एस एस फाइल भी यहाँ पर इंपोर्ट हो गई है। तो अब हम आगे बढ़ेंगे और सबसे पहले हम हमारा जो है एच टी एम एल कंप्लीट करेंगे यहाँ पर फॉर्म का। देन उसके बाद हम हमारी वैलिडेशंस कंप्लीट करेंगे, वैलिडेशंस हैंडलिंग। तो गाइज मैं यहाँ पर आ जाऊँगा हमारे ऐप डॉट जे एस एक्स के अंदर और यहाँ पर आके मैं ये वाला इनपुट कंपोनेंट इंपोर्ट करवा लूँगा। Import input from.
ओके, तो ये जो हमारा रिटर्न स्टेटमेंट है इसके अंदर मैं ये रिमूव कर देता हूँ और यहाँ पर हम एक फॉर्म ले लेंगे, फॉर्म टैग। देन इस फॉर्म टैग के अंदर हमारा ये वाला जो इनपुट कंपोनेंट है इसको मैं मल्टीपल टाइम्स यहाँ पर ऐड कर दूंगा। फोर टाइम्स इसको यहाँ पर अभी ऐड कर देते हैं फ़िलहाल के लिए। और यहाँ पर हमारा एक बटन रहने वाला है, सबमिट बटन, तो वो भी मैं क्रिएट कर लेता हूँ। इस एक बार इसको चलते हैं और ब्राउज़र पर चल के चेक करते हैं। तो देखिए ये रहा, जैसे ही मैंने यहाँ पर फॉर्म टैग लिया तो ये हमारा यहाँ पर ये बॉक्स बना हुआ हुआ आ गया, क्योंकि हमने अभी जो भी सी एस एस वगैरह इंपोर्ट करी है ये सारी स्टाइलिंग वहीं से आ रही है। Let me just show you कि ये देखिए जो फॉर्म टैग है ये स्टाइलिंग कहाँ से ले रहा है, इंडेक्स डॉट सी एस एस के अंदर हमारे पास यहाँ पर ये रहा फॉर्म की सी एस एस लिखी हुई है, सारी स्टाइलिंग यहाँ से ले रहा है। आई होप कि आपको सी एस एस समझ में आती होगी, और अगर नहीं आती है तो आप जो है थोड़ा सा टाइम लेके इसको अच्छे से एक बार चेक कर सकते हैं कि हमने यहाँ पर प्रॉपर सी ये जो सी एस एस टैग्स वगैरह हैं ये जो लिख रखे हैं ये क्या कर रहे हैं, ठीक है। तो इसका इसको आप जो है एक बार वॉक थ्रू कर सकते हैं अच्छे से। बट अभी फ़िलहाल हमारा जो फोकस है इस वीडियो में वो वैलिडेशंस के ऊपर है, तो हम उसी के लिए आगे बढ़ते हैं। तो मैं यहाँ पर आ जाऊँगा इनपुट वाले हमारे कंपोनेंट के अंदर, और इनपुट कंपोनेंट के अंदर आके हम यहाँ पर एक जो है मेन डिव क्रिएट कर लेंगे, क्योंकि हमारे इनपुट में तीन चीज़ें रहेंगी। हमारे यहाँ पर जो मेन डिव होगी इसमें तीन चीज़ें रहेंगी, एक तो लेबल, दूसरा इनपुट और तीसरा एरर मैसेज, ठीक है। तो मैं यहाँ पर एक डिव क्रिएट करूँगा, डिव का डिव के ऊपर जो क्लास रहेगी इनपुट फील्ड, देन इसके बाद यहाँ पर हमारा रहेगा लेबल। लेबल के अंदर मैं अभी फ़िलहाल के लिए लेबल ही लिख देता हूँ, और यहाँ पर हमारा आ जाएगा इनपुट, और इसको हम टाइप दे देते हैं फ़िलहाल के लिए टेक्स्ट। देन उसके बाद यहाँ पर हमारा एरर मैसेज रहेगा एक स्पैन टैग में, और यहाँ पर हम इसको दे देते हैं एरर मैसेज। इसको मैं सेव करता हूँ और एक बार ब्राउज़र में इसको कर लेते हैं हम चेक। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा लेबल आ गया है, इनपुट बॉक्स आ गया है। Let me just check error message क्यों नहीं दिख रहा है। Okay, let me just go through the C S S here. तो ये रहा हमारा स्पैन, इनपुट फील्ड में हमारे पास है but is not showing here. Okay, तो गाइस प्रॉब्लम कुछ नहीं है, ये सब दिख रहा है, बट द थिंग इज कि इसके अंदर कलर नहीं है। अगर मैं कलर यहाँ पर दे दूँ रेड, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारा एरर मैसेज भी शो होने लगा, ठीक है। तो इसके लिए हमें एक्चुअली अभी सीएसएस लिखेंगे हम, इसको अभी हम ऐसे ही छोड़ देते हैं, ठीक है, क्योंकि ये हमें कंडीशनली हैंडल करना है एरर मैसेज। तो मैं अभी अब इसको रिफ़्रेश कर लूँगा और देखिए यहाँ पर ये जो आप इनपुट फील्ड्स वगैरह देख रहे हैं ना, ये हमें ऐसे तो ऐड करनी नहीं है। तो यहाँ पर हम एक जो है हमारे app dot J S X file के अंदर कंपोनेंट के अंदर एक जेसॉन क्रिएट कर लेंगे और देन उसके बाद जो है हम यहाँ पर एक मैप लूप चला के सारी फील्ड्स जो है यहाँ पर जनरेट करेंगे, क्रिएट करेंगे बेसिकली, ठीक है, मैप लूप के थ्रू। तो यहाँ और अच्छा उससे पहले मैं देख रहा हूँ कि हमारे बटन के ऊपर जो है क्लास मिसिंग है, बटन के ऊपर हमारी क्लास रहने वाली है, sorry class name button, then उसके बाद हमारी बटन की स्टाइलिंग भी यहाँ पर आ गई पूरी तरह से, ठीक है। तो अब हम आते हैं इधर हमारी app dot J S X के अंदर और यहाँ पर हम हमारी जेसॉन लिखेंगे। तो यहाँ पे हम एक एरे क्रिएट कर लेते हैं और इसको नाम देते हैं हम फॉर्म फील्ड्स। और यहाँ पर हमारी हर एक फील्ड के लिए जो है इसके अंदर एक ऑब्जेक्ट रहेगा और ऑब्जेक्ट के अंदर हमारी होगी हर फील्ड के लिए एक आईडी एंड देन नेम. हमारी जो फर्स्ट फील्ड रहने वाली है उसका नेम होगा यूज़र नेम। देन इसके अंदर हर फील्ड में हमें टाइप भी देना है, इसका टाइप होगा टेक्स्ट, यूज़र नेम रहेगा हमारा text. Then place holder text देंगे हम इसमें, प्लेस होल्डर, और प्लेस होल्डर में भी हम सेम नेम दे देंगे यहाँ पे, बट यहाँ पर यू कैपिटल रहेगा यूज़र नेम। देन उसके बाद हमें देना है लेबल का टेक्स्ट, और लेबल के टेक्स्ट में भी हम यही प्लेस होल्डर कॉपी करके डाल देंगे। देन अभी हमें यहाँ पर कुछ भी ऐड नहीं करना है और मैं ये पूरा ऑब्जेक्ट कॉपी कर लेता हूँ और इसको जो है यहाँ पर थ्री टाइम्स पेस्ट कर दूँगा। एंड हम यहाँ पर आईडी जो है चेंज कर देते हैं टू थ्री एंड फोर। देन हमारी जो सेकंड फील्ड रहने वाली है वो है ईमेल, तो यहाँ पर मैं इसको कर दूँगा ईमेल। देन इन दोनों को मैं सेलेक्ट करके ईमेल कर दूँगा और यहाँ पर जो टाइप रहेगा ये भी ईमेल रहेगा। देन उसके बाद ये जो थर्ड है ये है हमारा पासवर्ड। देन इसको हम ले लेते हैं पासवर्ड एंड पासवर्ड, और ये हमारी लास्ट फील्ड रहेगी कंफर्म पासवर्ड, कंफर्म, और यहाँ भी कंफर्म पासवर्ड को मैं सेव कर लेता हूँ। और देखिए हमारा जो इनिशियल ऑब्जेक्ट है, देखिए अभी इसके अंदर और भी वैल्यूज़ हमें ऐड करनी है, बट the thing is कि वो हमें वैलिडेशन के टाइम पर ऐड करनी होंगी। पहले हम यहाँ पर आइटरेट करके अपना पूरा फॉर्म क्रिएट कर लेंगे, जनरेट कर लेंगे, देन उसके बाद वो सारी फील्ड हम ऐड करेंगे। तो अब यहाँ पे मैं ये सब कर देता हूँ, इसको मैं कर दूँगा रिमूव। देन हमारा एरे का नाम क्या था, इसको मैं कर लेता हूँ कॉपी। ओके, तो इस पोजीशन पे हम एक जो है मैप लूप लिखेंगे। आई होप आपको पता होगा मैप लूप कैसे काम करता है। तो यहाँ पर हम मैप लूप की मदद से जो है हमारे जितनी भी फॉर्म फील्ड्स हैं उन सबको आइटरेट कर लेंगे। यहाँ पे मैं नाम दे देता हूँ इसका field and then parenthesis, and यहाँ पर हम अपना कंपोनेंट ऐड कर देंगे इनपुट वाला। और इस कंपोनेंट के अंदर हमें पहले तो की देनी है, क्योंकि हम यहाँ पर मैप लूप चला रहे हैं और जब भी हम मैप लूप चलाते हैं तो उसके अंदर हमें की देनी मैंडेटरी होती है। फील्ड डॉट आई डी, या आई डी जो हमने ली थी वो हम एज अ की दे देंगे इसके अंदर। देन उसके बाद ये प्रॉपर ये जित-, ये जो भी हमारा ऑब्जेक्ट है ना, ये पूरा ऑब्जेक्ट, ठीक है, हम इसके अंदर कर देंगे pass by spread operator field, ऐसे करके, ठीक है। और इसके अंदर अभी फ़िलहाल हमें कुछ नहीं भेजना है, इसको करते हैं सेव और यहाँ पर आते हैं हमारे इनपुट वाले कंपोनेंट के अंदर। और इनपुट कंपोनेंट के अंदर आके हम यहाँ पर जो है वैल्यूज़ हमारी आइटरेट कर लेंगे। आ, कुछ let me just show you, जैसे कि हमने वहाँ पे क्या क्या क्रिएट करा था, लेबल, आ, लेबल ये रहा, लेबल है, टाइप है हमारे पास, नेम, प्लेस होल्डर, ये सारी प्रॉपर्टीज़ हमारे पास हैं, आप देख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मैं चाहूँ तो यहाँ पर ये जो हमने वैल्यू पास करी है ना एज अ प्रॉप, इसको यूज़ करने के मल्टीपल वेज हैं इस कंपोनेंट के अंदर। लाइक मैं यहाँ पर प्रॉप्स दे दूँ, देन उसके बाद मैं प्रॉप लिख के लाइक यहाँ पे ऐसे प्रॉप्स डॉट लेबल लेबल लिख दूँ, दे, देखिए उसके बाद भी ये काम करेगा। यहाँ पे सारे हमारे लेबल्स यहाँ पर आ गए हैं। Let me just show you here, source file के अंदर आऊँगा मैं और यहाँ पर करूँगा कमांड पी, और अगर आप विंडो यूज़ कर रहे हैं तो आप करेंगे कंट्रोल पी। देन उसके बाद हम अपने इनपुट वाला कंपोनेंट सर्च करेंगे और उसको अब यहाँ पर कर लेंगे ओपन। तो मैं यहाँ पर डीबगर ऐड कर देता हूँ और अगर मैं इसको रिफ़्रेश करूँगा तो देखिए व्हाट इज़ रॉन्ग हियर, हाँ तो देखिए अभी ये यहाँ पर आके स्टॉप हो गया है कोड। हम हमारा जो आगे का कोड है वो अभी एग्जीक्यूट नहीं होगा। तो मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि वो जो हमने वैल्यूज़ पास करी है ना यहाँ पे app dot J S X के अंदर, ये जो हमने वैल्यूज़ पास करी है ये क्या है, ठीक है। तो इसके अंदर बेसिकली मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ये पूरा ऑब्जेक्ट हमें मिलता है, ठीक है। तो ये देखिए मैं प्रॉपर होवर करूँगा तो ये सारी वैल्यूज़ हैं, I D, label, name, place holder and type, ठीक है। चाहता तो मैं एक एक करके यहाँ पर इनको सॉरी इनपुट वाले कंपोनेंट में आऊँगा, ऐसे ही एक एक करके, जैसे मैंने यहाँ पर लेबल लिखा है, ठीक है ना, ऐसे ही इसके अंदर मुझे काफ़ी वैल्यूज़ देनी होंगी। टाइप देना होगा, प्लेस होल्डर देना होगा, लाइक this. Like type क्या था अभी, टाइप जैसे टाइप ऑलरेडी इसके ऊपर टेक्स्ट लिखा हुआ है, ऐसी प्लेस होल्डर देंगे और भी काफ़ी वैल्यूज़ रहेंगी, तो वो सारी वैल्यूज़ हमें एक एक करके देनी पड़ेंगी। But the best way to do it, हम यहाँ पर सब कुछ कर लेंगे डीस्ट्रक्चर। तो मैंने पहले यहाँ पर लेबल को डिस्ट्रक्चर कर लिया है, देन उसके बाद हम यहाँ पर जितने भी हमारे अदर प्रॉप्स हैं, ठीक है ना, अदर प्रॉप्स, देखिए लेबल को छोड़ के अभी यहाँ पर मैंने प्रॉप्स डाला था तो इसके अंदर प्रॉप्स के अंदर लेबल भी आ रहा है, लेबल भी आ रहा है और बाकी आ रहा है। अब मैंने लेबल को डिस्ट्रक्चर कर लिया और उसके बाद मैंने यहाँ पर स्प्रेड ऑपरेटर की मदद से एक अदर प्रॉप, मैं इसका नाम कुछ भी दे दूँ, इसका नाम मैं jsdev लिख दूँ, उसके अंदर लेबल को छोड़ के बाकी सारे प्रॉप जो है फिर वो इसके अंदर दिखेंगे, ठीक है। Let me just show you this also. इसको सेव करते हैं एक बार, और यहाँ पर अब प्रॉप नहीं है तो ये एरर देगा, इसको रिमूव करते हैं और इसको कर लेते हैं सेव। तो रन करूँगा मैं। अच्छा, तो अभी यहाँ से मैं इसको कर देता हूँ डिसेबल, फिर मैं रन करता हूँ, देन उसके बाद मैं फिर से इसको कर देता हूँ इनेबल और इसको रन करते हैं। और ये देखिए आप, इसके अंदर लेबल आ गया और अदर प्रॉप्स के अंदर हमारे लेबल को छोड़ के बाकी जितनी प्रॉपर्टीज़ थी वो सब आ गई हैं, ठीक है। अब ये सारी प्रॉपर्टी मैं पास कर दूंगा हमारे इनपुट पर। इनपुट पर पास करने के लिए भी हम यहाँ पर सेम स्प्रेड ऑपरेटर की मदद लेंगे और यहाँ पर मैं लिख दूंगा अदर प्रॉप। तो देखिए अब इसके अंदर ये मुझे टाइप अलग से देने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि टाइप जो है हमारा ऑलरेडी वहाँ से आ ही रहा है, ठीक है। हमारे जेसॉन के अंदर हमने टाइप दे ही रखा है, टाइप की वैल्यू क्या है, टेक्स्ट है, ठीक है। और अच्छा, अभी मैंने यहाँ पर एक एरर भी देखा कि हमारा जो पासवर्ड है उसके अंदर टाइप पासवर्ड रहेगा, ठीक है। इसको अभी हम आगे चल के चेंज कर लेंगे, बट अभी फ़िलहाल के लिए एक बार यहाँ पर अपना कोड वेरीफाई कर लेते हैं। तो देखिए user name, email, password, confirm password, ठीक है। तो ये सारी वैल्यूज़ यहाँ पर इसने ऑटोमेटिकली हमारे जेसन ऑब्जेक्ट में से ले ली हैं। तो गाइस देखिए यही बेनिफिट है अदर प्रॉप्स ऐसे स्प्रेड ऑपरेटर के थ्रू पास करने का इनपुट फील्ड में, कि हमें ना तो टाइप पास करना पड़ा अपने इनपुट फील्ड में, ना ही प्लेस होल्डर, और यहाँ पर टाइप और प्लेस होल्डर उसने दोनों ही ले लिए हैं, ठीक है ना, क्योंकि हमने यहाँ पर हमारी जितना भी हमारा पूरा ऑब्जेक्ट जो था हमने पास कर दिया था। और अगर मैं आपको दिखाऊँ इसको इंस्पेक्ट करके तो देखिए टाइप टेक्स्ट और ईमेल का टाइप ईमेल, ठीक है ना, और यहाँ पर प्लेस होल्डर टेक्स्ट भी ले लिया उसने। तो ऐसे ही ये जो भी हमारे ऑब्जेक्ट के अंदर की वैल्यूज़ थी ना, यहाँ पर वो एज अ एट्रीब्यूट और वो एट्रीब्यूट की वैल्यूज़ यहाँ पर पास हो गई हैं, ठीक है। तो ये मतलब हमारा काम इससे काफ़ी ज़्यादा शॉर्ट भी रहता है एक तरीके से देखा जाए तो, अदरवाइज़ हमें ये सब मैनुअली यहाँ पर एक एक करके पास करनी पड़ती, ठीक है। तो अब हम आगे बढ़ेंगे और ये जो भी वैल्यूज़ दिख रही हैं, मैं चाहता हूँ, आई मीन ऑब्वियसली फॉर्म के अंदर जो फिल होने वाला डेटा है वो हमें कहीं ना कहीं सेव करवाना ही होता है, ठीक है। तो इसके लिए हम एक ग्लोबल स्टेट क्रिएट करेंगे और उन, उस स्टेट के अंदर ये सारी फील्ड्स का जो हमारा डेटा है ना, यूज़र इनपुट डेटा जो होने वाला है, वो सब हम सेव करवाएंगे। तो चलते हैं हमारे app dot J S X component के अंदर और यहाँ पर आके मैं एक जो है स्टेट क्रिएट कर लूँगा, इसी को यूज़ कर लेते हैं। ये जो बाय डिफ़ॉल्ट आया था, आ, इसको, इसको चलो मैं रिमूव कर देता हूँ और यहाँ पर एक जो है स्टेट क्रिएट कर लेंगे हम, const values set values and यहाँ पर हम यूज़ करेंगे यूज स्टेट हुक और बाय डिफ़ॉल्ट ये एक ऑब्जेक्ट रहेगा, ठीक है। इस ऑब्जेक्ट के अंदर हमारी सारी वैल्यूज सेव होने वाली हैं और ऑब्जेक्ट के अंदर हम जो है सारी फील्ड्स का नेम दे देंगे, ठीक है। यहाँ पर लाइक यूज़र नेम के लिए यूज़र नेम की की रहेगी और इसके अंदर हमारी यूज़र नेम की वैल्यू सेव होगी। ऐसे ही हमारी अदर फील्ड्स के लिए भी, लाइक ईमेल के लिए ईमेल, मतलब मैं वही वैल्यू यूज़ कर रहा हूँ जो यहाँ पर हमने नेम के अंदर दे रखी है, अगर आप ध्यान से देखो तो, ठीक है। और फिर उसके बाद हमारा रहेगा password, then confirm password. Password के अंदर मैंने यहाँ पे गलती कर दी है, आपको भी सही कर लेना अगर आपने भी किया तो। देन उसके बाद कंफर्म पासवर्ड। तो गाइस हमने हमारी स्टेट जो है क्रिएट कर ली है। और अगर आपको नहीं पता स्टेट्स कैसे क्रिएट करते हैं तो मैंने एक सेपरेट वीडियो इसके ऊपर बना रखी है जिसमें मैंने काफ़ी डिटेल में समझाया है कि स्टेट्स कैसे काम करती हैं React जेएस में, तो वो वीडियो आप ज़रूर चेकआउट कर लेना, आई बटन में आपको उसका लिंक भी मिल जाएगा। तो अब मैं नीचे आऊँगा और यहाँ पे आके हम जो है हमारा ऑन चेंज मेथड क्रिएट करेंगे। इस ऑन चेंज मेथड के अंदर हमें मिलेगा ब्राउज़र इवेंट और इसको हम ऐड कर देंगे, इसको हम सेंड कर देंगे हमारे इनपुट वाले कंपोनेंट के अंदर, ठीक है। यहाँ पर मैं देता हूँ प्रॉप नेम ऑन चेंज। यहाँ पर ये जो मैं दे रहा हूँ ना, ये इवेंट नहीं है, ये है ऑन चेंज प्रॉप, प्रॉप का नेम है ये, ठीक है। क्योंकि कंपोनेंट के ऊपर जो भी वैसे वैल्यू पास करते हैं ना वो प्रॉप होती है। तो अब मैं इसको कर लेता हूँ सेव फिलहाल के लिए और अंदर चलते हैं हमारे इनपुट कंपोनेंट के अंदर और यहाँ पर आके मैं इस ऑन चेंज प्रॉप को भी डिस्ट्रक्ट कर लूँगा, ऑन चेंज। देन उसके बाद अब यहाँ जो मैं इनपुट पे लिखने वाला हूँ ना ऑन चेंज, ये रह, ये होगा हमारा इवेंट, ये है ऑन चेंज इवेंट।
तो ऑन चेंज इवेंट के ऊपर हम ये वाला जो प्रॉप है ये हम इसको पास कर देंगे। देन उससे हुआ क्या कि हमने यहाँ पे ये जो ऑन चेंज इवेंट है इसके ऊपर हमने ये वाला मेथड पास कर दिया है, ठीक है। तो अब अगर मैं जब भी let me just show you, console log करके अगर मैं दिखाऊं e dot target dot value, तो चलते हैं ब्राउज़र में और कंसोल लॉग में आ जाते हैं। तो ये देखिए अगर मैं ए लिखूं, बी सी डी ई, और यहाँ पर आके अगर मैं कुछ लिखूं ए बी सी ई, ठीक है, मतलब कुछ भी अगर मैं लिखूं तो यहाँ पर लॉग होने लगेगा, ठीक है। तो हमारी वैल्यू यहाँ पर आ गई है। देन उसके बाद अब हम हमारी स्टेट अपडेट करवाएंगे। यहाँ पर ये जो हमारी स्टेट है ना, इसको हम करवाएंगे अपडेट। तो अब स्टेट अपडेट करवाने के लिए हमारा जो सेट स्टेट के अंदर ये वाला जो से, सेटर मेथड है, है ना, पहली वाली तो वैल्यू होती है, देन सेकंड वाला जो होता है हमारा सेटर मेथड होता है। इसको मैं यूज़ करूँगा और इसको मैं कर देता हूँ अभी रिमूव। यहाँ पर मैंने सेटर मेथड ऐड किया और ये क्या है हमारा ऑब्जेक्ट है, ठीक है। वैल्यूज़ क्या है, ऑब्जेक्ट है। तो वैल्यूज़ के अंदर पहले मैं जो है रेस्ट ऑफ द वैल्यूज़ उनको स्प्रेड ऑपरेटर के थ्रू यहाँ पर कॉपी कर लूँगा वैल्यूज़। देन उसके बाद यहाँ पर जो है हमें जिस फील्ड के ऊपर भी हम टाइपिंग कर रहे हैं उसी फील्ड को अपडेट करवाना है, दूसरी वाली फील्ड्स का टेक्स्ट हमें अपडेट नहीं करवाना, वैल्यू को अपडेट नहीं करवाना, ठीक है। तो उसके लिए देखिए हमने यहाँ पर ऑलरेडी नेम प्रॉपर्टी पास कर रखी है, नेम, इसको यूज़ करेंगे हम। और मैंने आपको बताया था कि यहाँ पर ये जो मैं वैल्यू ले रहा हूँ ये बिल्कुल सेम है जो हमने नेम के अंदर वैल्यू दी है, ठीक है। तो ये हमें फ़ायदा होगा यहाँ पर इसका। तो इसके लिए हम लिखेंगे e event dot target dot name, ठीक है। अब यहाँ पर हमें वैल्यू का नेम मिल गया। देन उसके बाद हम इसके अंदर पास कर देंगे event dot target dot value. तो यहाँ पर मैंने कर लिया इसको सेव और हम चलेंगे हमारे ब्राउज़र में और चेक करेंगे कि हमारी स्टेट सही से अपडेट हो रही है या नहीं। तो मैं इधर आया तो गाइज़ यहाँ पर स्टेट को चेक करने के लिए कि सही से अपडेट हो रही है या नहीं, तो React जेएस का जो है एक React डेवलपर टूल एक्सटेंशन है, React डेवलपर टूल्स। तो ये क्रोम का एक्सटेंशन है, अगर आपने इंस्टॉल नहीं कर रखा है तो इस एक्सटेंशन को आप जो है ज़रूर इंस्टॉल कर लेना। ये काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहता है React ऐप को डीबग करने के लिए। जैसे कि अभी हमें स्टेट चेक करनी है तो मैं यहाँ पर आऊँगा और अगर आपने इंस्टॉल कर रखा है तो आपको यहाँ पर ये दो चीज़ें दिख रही होंगी, कंपोनेंट्स एंड प्रोफाइलर, ठीक है। मैं कंपोनेंट के अंदर आ जाऊँगा और कंपोनेंट के अंदर आने के बाद यहाँ पर मेरी जितने भी React Component है वो सारे यहाँ पर दिखने लगेंगे, ठीक है। अब ऐप के ऊपर मैं क्लिक करूँगा क्योंकि ऐप कंपोनेंट के अंदर हमारी स्टेट जो है वो क्रिएट है, ठीक है। अब यहाँ पर आपको दिख रहे होंगे ये इनिशियली सारे एम्प्टी हैं, एम्प्टी स्ट्रिंग। देन देखते हैं कि ये सही से काम करेगा या नहीं। टेस्ट, तो देखिए हमारी स्टेट सही से अपडेट हो रही है और दूसरी स्टेट्स पर इसका कोई इम्पैक्ट नहीं हुआ। ऐसे ही मैं कुछ और भी अपडेट करके देखूं, नाइस।
नाइस। एंड यहाँ पे कुछ भी डाल कर देखते हैं और उसके बाद कोई सी वैल्यू रिमूव करके देखते हैं ईमेल की, तो ये सही से अपडेट हो रहा है। ठीक है, तो हमारी स्टेट तो अच्छे से अपडेट हो रही है यहाँ पे। अब चलेंगे हम हमारे ब्राउज़र के अंदर, ओ सॉरी वी एस कोड के अंदर, और यहाँ पर आके ये जो हमारी जो हमने स्टेट अपडेट करी है ना, ये एज अ वैल्यू हम हमारे कंपोनेंट के अंदर सेंड कर देंगे। तो यहाँ पर मैं आऊँगा और लास्ट में मैं लिखूँगा वैल्यू, और वैल्यू के अंदर हम जो ये जो हमारी वैल्यू है ये ऑब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट के अंदर यहाँ पे ये सारे के सारे की और वैल्यूज़ की आपको दिख रही है। ठीक है, तो इसको हम कैसे लेंगे, यहाँ पर हम लिखेंगे वैल्यूज़ एंड देन ये जो फील्ड है इसके अंदर हमें क्या मिलेगा, नेम। ठीक है, यहाँ पर इसको ऐसे करके हम टारगेट करेंगे फील्ड डॉट नेम, देन इसको हम कर लेंगे सेव, एंड सेव करने के बाद चलेंगे ब्राउज़र में और मैं इसको कर लूँगा यहाँ पे इंस्पेक्ट। देन उसके बाद देखिए वैल्यू अगर मैं यहाँ पर को चेंज करूँगा तो हमारी वैल्यू यहाँ पर भी अपडेट हो रही है। ऑसम। तो गाइस चलते हैं हमारे वी एस कोड में और यहाँ पर आके हम इस सबमिट बटन के लिए एक जो है मेथड लिखेंगे हम। बेसिकली हमारा जो मेथड रहेगा वो फॉर्म के ऊपर रहेगा। जब भी हम इस बटन के ऊपर हिट करेंगे तो हमारा फॉर्म जो है सबमिट होगा। अभी देखिए क्या होगा, मैंने हिट करा, हमारा फॉर्म सबमिट हो गया है ना, पूरा रिफ्रेश हो गया। तो बेसिकली हमें ये नहीं करवाना है, ठीक है। तो उसके लिए हमें इसको यहाँ पर जो है प्रिवेंट करना होगा रिफ्रेश होने से। देन उसके लिए हम यहाँ पे ऑन सबमिट मेथड ऐड करेंगे। देन उसके अंदर हम यहाँ पे एक मेथड ले लेते हैं, मेथड का नाम दे देते हैं हम हैंडल सबमिट। देन ये मेथड हम यहाँ पर कर लेंगे क्रिएट कॉन्स्ट, और इसके अंदर हमें मिल जाएगा ब्राउज़र इवेंट। देन उसके बाद हम यहाँ लिख देंगे ई डॉट प्रिवेंट डिफ़ॉल्ट। मैं इसको कर लेता हूँ सेव, और अब हम चलते हैं हमारे ब्राउज़र में। और अब अगर मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा तो देखिए कुछ भी नहीं हो रहा है। मैं इसको रिमूव कर देता हूँ। देन उसके बाद रिफ़्रेश, सॉरी इसको मैं करूँगा रिमूव, हिट एंटर। देन देखिए अब हमारा जो फॉर्म है वो रिफ़्रेश नहीं हो रहा है, ठीक है। तो गाइस अब हम आगे बढ़ेंगे और हम ऐड करेंगे हमारी वैलिडेशंस। तो वैलिडेशंस ऐड करने के लिए सबसे जो फर्स्ट स्टेप है ना, हम उसको करते हैं लाइक रिक्वायर्ड फील्ड्स, ठीक है। कि अगर मैं विदाउट यूज़र नेम फिल करे आगे बढ़ूँ तो मैं आगे बढ़ ही ना पाऊँ। Okay, like this field should be required. कौन कौन सी फील्ड्स जो हैं वो रिक्वायर्ड हैं, ठीक है। इस केस में हमारी सारी फील्ड्स ही रिक्वायर्ड हैं, तो मैं यहाँ पर ऐड कर दूँगा।
रिक्वायर्ड ट्रू। ओके, इसको कॉपी कर लेते हैं क्योंकि देखा जाए तो हमारी सारी फील्ड्स ही रिक्वायर्ड हैं, ईमेल भी रिक्वायर्ड है, पासवर्ड भी एंड लेबल भी। इसको सेव करते हैं। अब अगर मैं यहाँ पर सबमिट करूँ तो देखिए सबसे पहली वाली फील्ड पर पहुँच गए हम, ठीक है, क्योंकि ये रिक्वायर्ड है। अब यहाँ पर जो है हमें इसको फिल करना है तभी हम आगे बढ़ पाएंगे। मैंने इसको फिल करा, अब देखिए अब मैं सबमिट करूँगा तो ईमेल पर आ गया क्योंकि ईमेल भी रिक्वायर्ड है। तो हमने रिक्वायर्ड वाली वैलिडेशन तो यहाँ पर ऐड कर ली है। सिंपल ये H T M L five validation थी, बट अब आगे जो हमें वैलिडेशन ऐड करनी है, लाइक जो हमारी ये वाली जो फील्ड है यूज़र नेम, ठीक है, इसके अंदर मिनिमम कैरेक्टर एट होने चाहिए, वो सॉरी मिनिमम कैरेक्टर थ्री होने चाहिए, मैक्सिमम सिक्सटीन होने चाहिए, ठीक है, और कोई स्पेशल कैरेक्टर इसके अंदर टाइप ना कर पाए, तो ये सारी वैलिडेशंस हम ऐड करेंगे पैटर्न के थ्रू। तो एच टी एम एल फाइव की वैलिडेशंस के अंदर हमारे पास होता है एक पैटर्न कीवर्ड, पैटर्न, ठीक है। तो ये भी हमें जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं रिक्वायर्ड यहाँ पर आ गया है ना, तो यहाँ पर जो है हमारा पैटर्न भी आ जाएगा। और पैटर्न के अंदर हम जेसॉन भी डाल सकते हैं, like let me just show you, मैंने यहाँ पर लिखा टेस्ट, ठीक है। अब ये वाली फील्ड जो है ये तभी वैलिड होगी जब इसके अंदर ये जो मैंने यहाँ पर पैटर्न के अंदर ये जो टेक्स्ट लिखा है ना, ये टेक्स्ट एग्जैक्टली मैच होगा, ठीक है, ये पैटर्न एग्जैक्टली मैच होना चाहिए। अभी देखिए मैंने ये लिख दिया ए एस डी, ये रॉन्ग है, please match the formatted request, format requested, ठीक है। अभी वहाँ पर क्या है टेक्स्ट, यहाँ पर टेक्स्ट है टेस्ट। अब जब मैं टेस्ट लिखूंगा ना तभी ये आगे बढ़ेगा, क्योंकि इसकी नज़र में मैं इसके अलावा कुछ भी डालूँ वो रॉन्ग है, ठीक है। तो अब हमें यहाँ पर हमारा जो है रिजेक्स कोड ऐड करना है वैलिडेट करवाने के लिए। तो रिजेक्स कोड लिखने के लिए हम शुरुआत I mean regex code start करने के लिए हमें लेना पड़ता है ये वाला कीवर्ड। तो इसका मुझे नाम नहीं पता, अगर आपको पता है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा मुझे भी। देन उसके बाद हम यहाँ पर लेंगे ये square bracket, then A to Z capital letter, मतलब कि ए टू जेड तक कैपिटल लेटर के अंदर भी वो फील्ड एक्सेप्ट करे। Then A to Z small letter, ये वाले कैरेक्टर भी हमारे जो है सारे एक्सेप्टेड हैं। देन ज़ीरो टू नाइन, ठीक है, ये सारे कैरेक्टर भी हमारे जो है एक्सेप्टेड हैं, वैलिड कैरेक्टर्स हैं, वैलिड नंबर सॉरी। देन उसके बाद हम यहाँ पर देंगे कर्ली ब्रैकेट, देन इसके अंदर हम देंगे यहाँ पर लिमिट, लाइक हमारे मिनिमम थ्री कैरेक्टर्स होने चाहिए, देन सेपरेटेड कोमा के साथ। फिर हम यहाँ पर देंगे मैक्सिमम कैरेक्टर लिमिट सिक्सटीन। अगर मैं मैक्सिमम कैरेक्टर लिमिट कुछ नहीं देना चाहता तो मैं यहाँ पर इसको ऐसे छोड़ दूंगा, फाइन। और बट अभी हमें देनी है तो हम यहाँ पर लिख देंगे सिक्सटीन। देन उसके बाद मैं इसको एंड करूँगा डॉलर साइन के साथ। फाइन, तो हमारा ये वाला जो पैटर्न है ये वैलिडेट करेगा कि हमारी जो फील्ड है वो ए टू जेड तक अपर लेटर और स्मॉल लेटर दोनों के अंदर एक्सेप्ट करे, ज़ीरो टू नाइन तक सारे नंबर एक्सेप्ट करे और मिनिमम कैरेक्टर सिक्स होने थ्री होने चाहिए और मैक्सिमम कितने होने चाहिए सिक्सटीन। और यहाँ पर हम इसके नीचे एक और फील्ड भी क्रिएट कर लेंगे एरर मैसेज, जिसके अंदर रहेगा हमारा एरर मैसेज। तो यूज़र नेम के केस में हमारा एरर मैसेज रहने वाला है user name should be 3 to 16 characters and should not include any special character। तो ये आप अपने अकॉर्डिंग भी डाल सकते हैं जो भी वैलिडेशंस आपको डालनी है। और देखिए गाइस, यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि पैटर्न, ये जो रिजेक्स कोड होता है ना, इसको सीखने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप गूगल कर सकते हैं, इवन आपको इससे बेटर रिजेक्स कोड मिल जाएंगे, ठीक है। तो ये तो वेस्टेज ऑफ टाइम ही होगा मेरे हिसाब से अगर आप रिजेक्स कोड लिखना सीखना चाहते हैं तो। फिलहाल आप जो है यहाँ पर वीडियो को पॉज करके भी इसे टाइप कर सकते हैं, ठीक है। और अब हम इसको एक बार वैलिडेट कर लेते हैं, एक बार इसको चेक कर लेते हैं। ये जो हमने एरर मैसेज यहाँ पर पास किया इसको मैं कर रहा हूँ सेव फाइल को, और देन उसके बाद हम आएंगे इधर इनपुट में, और इनपुट में आने के बाद ये जो हमारा स्पैन टैग था ना गाइस, ठीक है, इसके अंदर हम आ, हमारा एरर मैसेज ऐड करेंगे। तो अभी हमारा अदर प्रॉप्स के अंदर आ रहा होगा एरर मैसेज, बट हम उसको भी यहाँ पर डिस्ट्रक्ट कर लेंगे, एरर मैसेज। देन इसको मैंने किया कॉपी, और यहाँ पे जो हमने स्टैटिक टेक्स्ट डाला हुआ था इसको हम कर देंगे डायनामिक। तो इसको मैंने किया सेव, और सेव करने के बाद चलते हैं हमारे ब्राउज़र में और करते हैं इसको एक बार रिफ़्रेश। देन देखिए अभी भी वही वाली प्रॉब्लम है कि इसका जो हमारा एरर मैसेज यहाँ पर दिख रहा है, आप देखिए कलर इसको मैं अभी फ़िलहाल के लिए दे देता हूँ रेड, ठीक है, कलर हमने दे दिया रेड। और देखिए अगर मैं यहाँ पर डालूँ एक तो ना गाइस ये देखिए ऑटोफिल वाली भी प्रॉब्लम रहती है हमेशा फॉर्म्स के साथ, तो इसके लिए एक टैग होता है। देखिए मैंने जब भी मैं क्लिक करूँगा तो मैंने पहले कभी जो भी वैल्यूज़ वगैरह डाली होंगी वो सारी यहाँ पर ये दिख रहा है, दिखा रहा है मुझे ऑटोफिल करने के लिए। तो उसके लिए हमारे पास एच टी एम एल फाइव के अंदर एक टैग होता है जिसका नाम है ऑटो कंप्लीट। इसको हम लास्ट में ऐड कर देंगे ऑटो, अच्छा यहाँ पे कैपिटल कुछ नहीं रखना है, ऑटो कंप्लीट, ठीक है। और इसके अंदर हमारी स्ट्रिंग में वैल्यू होगी ऑफ। तो इसको कॉपी करके जितनी भी फील्ड है ना नीचे सबके अंदर हम डाल देंगे।
अब मैं कर लूँगा इसे सेव और चलते हैं अपने ब्राउज़र में। अब देखते हैं कि ये हमें सजेस्ट करेगा या नहीं। हाँ, अब नहीं कर रहा, देखिए ये अब जो है ऑफ हो चुका है। यहाँ पर हमारा दिखा भी रहा होगा ऑटो कंप्लीट ऑफ ऐड हो गया है, ठीक है। तो अब यहाँ पर हमारी जो क्या क्या वैलिडेशन हैं, user name should be three to sixteen character, between three to sixteen characters and should not include any special character. तो ए बी सी, ठीक है, सबसे पहले तो ये तीन चीज़ें मैंने ऐड करी। एंड अब अगर मैं आगे बढ़ूँ तो हम आगे बढ़ पा रहे हैं, नाइस। अगर मैं दो कैरेक्टर कर दूँ तो आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं हम, क्योंकि हमारा पैटर्न मैच नहीं हो रहा, ठीक है। चलिए तो अब इस एरर मैसेज को भी हैंडल करते हैं, क्योंकि ये सिर्फ तभी आना चाहिए जब हमारा जो इनपुट है वो इनवैलिड है। जब ये वैलिड है तो उस केस में नहीं आना चाहिए, ठीक है। तो इसके लिए हम आएंगे यहाँ इनपुट पे और style dot S C S S के अंदर आके यहाँ पर हमें लिखनी होगी C S S input field input invalid and इसके अंदर हम स्पैन, हमारा जो एरर मैसेज वाला स्पैन है उसको हम टारगेट करके यहाँ पर उसका कलर दे देंगे रेड, देन उसको हम कर देंगे डिस्प्ले ब्लॉक, और बाय डिफ़ॉल्ट ये स्पैन जो रहेगा डिस्प्ले नन रहेगा, डिस्प्ले नन। तो सेव करते हैं और चलते हैं हमारे ब्राउज़र में। तो देखिए अभी तो इनवैलिड है, ठीक है, अभी मैंने यहाँ पर दो कैरेक्टर्स हैं, अगर तीन कैरेक्टर्स करूँगा तो ये जाना चाहिए, ठीक है, एक्सपेक्टेड तो यही है, देखते हैं काम करेगा या नहीं। सी, हाँ देखिए चला गया, फाइन। हाँ फिर से बी एस टी, फिर से आगे वो चला गया। तो जब भी वैलिड होगा, इनवैलिड होगा उस टाइम पर दिखेगा और वैलिड के वो वैलिड केस के अंदर नहीं दिखेगा। अब जैसे कि ये 16 कैरेक्टर से ज़्यादा हो गए तो दिखने लगा, ठीक है। अभी 16, अभी ये वैलिड है क्योंकि 16 कैरेक्टर से कम है और 3 से ज़्यादा है, ठीक है। बट अगर मैं यहाँ पे स्पेशल कैरेक्टर ऐड कर दूँ तो फिर से ये इनवैलिड हो गया है, नाइस। तो हमारी वैलिडेशन यहाँ पर काम कर रही है और इसको कर लेंगे हम एक बार रिफ़्रेश। बट उसके अलावा देखिए दूसरी प्रॉब्लम, अगर आप देखें कि इनिशियली जो है ना यहाँ पर मैंने रिफ़्रेश करा और यहाँ पर हमारा एरर मैसेज दिख रहा है। देखा जाए टेक्निकली तो अभी ये इनवैलिड है क्योंकि इसके अंदर कैरेक्टर्स वगैरह नहीं है, ठीक है ना। बट हमें क्या करना है कि यहाँ पर हमें ऐसा करना है कि जब मैं इसके ऊपर क्लिक करूँ, जस्ट इमेजिन मैं इसको फिल करने के लिए आया, ठीक है, और मैंने इसके अंदर जो भी इसका इनवैलिड इनपुट है वो मैंने नहीं दिया और मैंने बाहर कहीं क्लिक कर दिया या मैं दूसरी फील्ड को फिल करने चला गया, उस केस में आ, यहाँ पर हमें एरर मैसेज आना चाहिए। अगर ये सही से फिल हुआ है तो नहीं आना चाहिए, बट अगर सही से फिल नहीं हुआ, आई मीन कि यूज़र इंटरेक्शन के बाद ही एरर आए, ऐसा नहीं कि रिफ़्रेश करा और वहाँ पर एरर्स हमारे जो है ऑलरेडी पड़े हुए हैं। तो इस चीज़ को एड्रेस करने के लिए हम आएंगे हमारे input dot J S X file के अंदर, और यहाँ पर आके हमें जो है कुछ मेथड्स ऐड करने पड़ेंगे। फर्स्ट मेथड हम इसके ऊपर इनपुट पर ऐड करेंगे ऑन ब्लर, एंड दूसरा हमारा मेथड रहने वाला है, पहले यहाँ पर ना एक स्टेट क्रिएट कर लेते हैं हम। हम एक स्टेट के स्टेट की मदद से हम क्या करेंगे, हम चेक करेंगे कि ये वाला जो हमारा इनपुट है, ठीक है ना, ये फोकस्ड है या नहीं। फोकस्ड इन द सेंस के अभी मैं आया इधर, मैंने रिफ़्रेश किया, मैं इस पर आया, ठीक है, अब उसके बाद मैंने बाहर कहीं क्लिक कर दिया, तो इस केस में ये क्या हुआ, ये फोकस्ड था, ठीक है ना। तो फोकस था या नहीं उसके लिए हम एक स्टेट क्रिएट करेंगे। अभी मैंने रिफ़्रेश करा तो ऑब्वियसली इस केस में तो ये रिफ़्रेश वो फोकस नहीं था ना पहले कभी भी, बट अभी मैं यहाँ पर आया, मैं अब मैं कहीं बाहर क्लिक करूँगा, ठीक है, तो इस केस में ये फोकस्ड था। तो उसके इस स्टेट को आइडेंटिफाई करने के लिए हम यहाँ पर एक एक जो है स्टेट क्रिएट कर लेंगे। स्टेट क्रिएट करने के लिए मैं यहाँ पर हुक इंपोर्ट कर लूँगा, यूज स्टेट, एंड देन हमारी यहाँ पर स्टेट में क्रिएट करूँगा। स्टेट का नाम रहेगा फोकस्ड, सेट फोकस्ड, और इसकी जो इनिशियल वैल्यू होगी वो होगी फॉल्स। मैं इसको कर लेता हूँ अभी के लिए सेव, एंड ये एरर इसलिए दे रहा है क्योंकि यहाँ पे ऑन ब्लर मेथड हमारा एम्प्टी है। तो ऑन ब्लर मेथड के अंदर मैं इस स्टेट को करवा दूंगा ट्रू, तो set focused will be true. Nice. तो चलते हैं यहाँ पे और हमारी ये वाली स्टेट जो है हम चेक करेंगे। इसको मैं कर देता हूँ रिफ़्रेश, और यहाँ पर आए हम आ, इसके अंदर हमारा जो फर्स्ट वाला आइट्रेशन है, ठीक है ना, इसके अंदर हमारा अब ये स्टेट क्या है, फॉल्स है, ठीक है। अब मैं यहाँ पर आया और जो ब्लर मेथड होता है ना वो तब कॉल होता है जब हम किसी इनपुट से बाहर कहीं क्लिक करते हैं, ठीक है। जस्ट इमेजिन के अभी मैं इस इनपुट पर हूँ तो ये अभी फोकस्ड है, अभी मैं बाहर क्लिक कर दूंगा तो ऑन ब्लर मेथड कॉल होगा, और ऑन ब्लर मेथड के अंदर हमने अपनी स्टेट को क्या करवाया, ट्रू। अब मैं बाहर क्लिक करने जा रहा हूँ, मैंने बाहर क्लिक कर दिया है, तो देखिए अब हमारी जो वो स्टेट है हो गई है ट्रू। तो अब हमें क्या करना है कि ये जो हमने फोकस्ड वाली स्टेट क्रिएट करी है ना, वो हमें जैसे हमारे यहाँ पर आईडी, टाइप और ये सब एडेड है ना हमारे एट्रीब्यूट्स, इसी एट्रीब्यूट्स की तरह हम यहाँ पर एक फोकस्ड एट्रीब्यूट भी ऐड करेंगे जिसके अंदर ट्रू फॉल्स वैल्यू शो होगी, ठीक है। उसके बेस पर हम जो है थोड़ी सीएसएस लिखकर इस एरर मैसेज को हैंडल करेंगे। तो यहाँ पर मैं आऊँगा इनपुट पे और इनपुट पर मैं ऑन ब्लर के बाद यहाँ पर दूंगा एक न्यू एट्रीब्यूट फोकस्ड, और फोकस्ड के अंदर जो हमारी वैल्यू रहने वाली है, ठीक है ना, ये वाली वैल्यू रहने वाली है। तो इनिशियली ये क्या होती है, फॉल्स फोकस्ड, और यहाँ पर बूलियन वैल्यू है और मैं चाहता हूँ ये स्ट्रिंग में वहाँ पर प्रिंट हो, तो उसके लिए हम यूज़ करेंगे जावास्क्रिप्ट का टू स्ट्रिंग मेथड।
to string. Okay, इसको हम कर लेते हैं सेव एंड then उसके बाद हम हमारी सी एस एस फाइल के अंदर आएंगे और यहाँ पर आके इनवैलिड के साथ साथ हम चेक करेंगे कि ये फोकस्ड ट्रू है या नहीं। ओके, इसको कर लेंगे अब हम सेव और चलते हैं हमारी फाइल के अंदर। इसको मैंने अभी देखिए यहाँ पर फोकस ट्रू आ रहा है, ठीक है। अब मैं कर देता हूँ रिफ़्रेश। अब देखिए फोकस्ड क्या है, फॉल्स है, ठीक है। अब मैं इसके ऊपर मैंने क्लिक करा, मैंने इसको फिल नहीं करा, मैं नेक्स्ट फील्ड में चला गया। तो इस केस के अंदर यहाँ पर हमारा एरर मैसेज शो होने लगा है, ठीक है, क्योंकि मैंने इसको विदाउट फिल करे, ठीक है, मैं आगे बढ़ गया हूँ और मतलब इस ये अभी हमारी जो फील्ड है ये इनवैलिड है और उसी के साथ में हमारी स्टेट की वजह से ये वाली जो फोकस्ड की वैल्यू है ये भी ट्रू हो गई है। तो गाइज़ हमारा एरर मैसेज भी यहाँ पर प्रॉपरली हैंडल हो गया। अब हम हमारी आगे की फील्ड्स जो हैं इनके लिए भी एरर हैंडलिंग कर लेंगे जल्दी से। आ जाएंगे हमारे वी एस कोड में और यहाँ पर आने के बाद हमारी नेक्स्ट फील्ड क्या है, ईमेल। तो ईमेल के लिए भी हम यहाँ पर हमारा एरर मैसेज ऐड कर देंगे, एरर मैसेज, और एरर मैसेज हमारा रहने वाला है it should be valid email address. Okay, तो इसके अंदर हमें और कुछ नहीं, इसके अंदर कोई पैटर्न नहीं रहने वाला क्योंकि हमने यहाँ पर जो टाइप ईमेल लिया है ना ये हमारे लिए वर्क करेगा। Let me just show you. तो देखिए अभी ये इनवैलिड है, ठीक है, क्योंकि इसके अंदर भी हमने इनिशियली विजिट किया था। मैं रिफ़्रेश कर लेता हूँ, ठीक है। तो इधर आए और ए बी सी लिख दिया और यहाँ आए, यहाँ पर पहली बात तो इसका वो चेक कर लेते हैं फोकस्ड, ठीक है, फोकस्ड इसका काम कर रहा है सही से। देन उसके बाद ए बी सी बाहर क्लिक किया, अभी भी इनवैलिड है, एट द रेट डाला, अभी भी इनवैलिड है। अब पूरा इसके अंदर हमने यहाँ पर ईमेल दे दिया, ठीक है। तो अब ये सही है, अब हम आगे बढ़ सकते हैं। देन उसके बाद हमारी नेक्स्ट फील्ड क्या है, पासवर्ड एंड कंफर्म पासवर्ड। तो इसकी तरफ बढ़ेंगे अब हम यहाँ पे और यहाँ पर आके हम पहले सबसे पहले देंगे एरर मैसेज। तो मैं ये ऊपर वाला कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पे पासवर्ड में आके इसको कर देता हूँ, इसके मैसेज को रिमूव। मैं यहाँ पर लिखूँगा मैसेज पासवर्ड के लिए एरर मैसेज। तो ये कंप्लीट हो गया हमारा एरर मैसेज। तो देखिए एरर मैसेज के अंदर हम क्या चेक करेंगे, बेसिकली इसकी वैलिडेशन क्या रहने वाली है कि पासवर्ड हमारी जो लेंथ है वो 8 से 20 के बीच में होनी चाहिए, मिनिमम 8 और मैक्सिमम 20 कैरेक्टर्स, ठीक है।
देन उसके बाद इसमें एटलीस्ट वन लेटर होना चाहिए और वन नंबर होना चाहिए एंड वन स्पेशल कैरेक्टर होना चाहिए। तो गाइस पासवर्ड फील्ड के लिए जो हमें पैटर्न यहाँ पर यूज़ करना है, ठीक है, तो मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि अगर हमें कोई स्पेसिफिक पैटर्न फाइंड करना है गूगल पे तो हम कैसे सर्च करेंगे। हमारी कंडीशन आप यहाँ पर देख सकते हैं क्या है। हमें यहाँ पर जो रिजेक्ट कोड चाहिए वो ये सब चीज़ें वैलिडेट करे, एक नंबर, एक लेटर और एक स्पेशल कैरेक्टर एंड ये वाली हमारी लिमिट, ठीक है। तो इसको फाइंड करने के लिए हम आते हैं हमारे गूगल पे और यहाँ पर जो है हम क्वेरी सर्च करेंगे, जो भी हमारी कंडीशन है हम वो सर्च कर लेंगे। हमारे केस में मैंने क्या लिखा, JS one letter one number one special character regex code, ठीक है। अगर मैं एंटर करूँगा तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ऑलरेडी, मतलब इवन बहुत सी वेबसाइट्स भी हैं जहाँ से आप जो है रिजेक्स कोड जनरेट कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर भी हमारे पास जो है ये सारे रिजेक्स कोड पड़े हुए हैं। ये क्या बोल रहा है, it's simple, just add one more character class at the beginning. I mean बस ये समझाने वाली बात थी कि आपको कैसे फाइंड करना है अगर आपको रिजेक्स कोड ढूंढना है, ठीक है। तो अभी फ़िलहाल मैं ये वेबसाइट बंद कर दूंगा, ये भी बंद कर दूंगा और यहाँ पर आके ये देखिए सेकंड वेबसाइट के अंदर तो बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल है इवन इसमें एटलीस्ट एट कैरेक्टर्स लिमिट है, ठीक है। Minimum one upper case, one lower case, one number, one special character and only contains symbols from the alphabet number. तो हम ये पूरा रिजेक्स कोड अगर यूज़ करें तो ये सारी कंडीशन हमारी काम करेगी, ठीक है। तो अभी फ़िलहाल खैर मैं इसको बंद कर देता हूँ और यहाँ पर हम आएंगे हमारे कोड में और यहाँ पर हम लिखेंगे पैटर्न, और पैटर्न के अंदर मैं यहाँ पर बैकस्टिक के अंदर हमारा पैटर्न ऐड करूँगा। और मैंने हमारा जो रिजेक्स कोड है वो कॉपी कर रखा है, मैं यहाँ पर कर दूंगा इसको पेस्ट। तो देखिए ये रिजेक्स कोड आपको जो है डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, ये वाला भी और ये जो हमने ऊपर यूज़ किया है ये भी, ठीक है। तो यहाँ पर पासवर्ड के केस में क्या इंश्योर कर रहा है कि मिनिमम एक नंबर होना चाहिए, मिनिमम एक अल्फ़ाबेट होना चाहिए, मिनिमम एक स्पेशल कैरेक्टर होना चाहिए एंड रिमेनिंग, रिमेनिंग कैरेक्टर्स जो भी है एक्सेप्ट करेगा, ठीक है। देन उसके बाद हमारी जो लिमिट है मिनिमम एट कैरेक्टर्स और मैक्सिमम ट्वेंटी। तो इसको हम कर लेते हैं अब सेव, और सेव करने के बाद चलते हैं अपने ब्राउज़र में और इसको यहाँ पर आके करेंगे टेस्ट। मैं इसको रिफ़्रेश कर लेता हूँ एंड डायरेक्ट पासवर्ड को ही चेक करते हैं। पासवर्ड में मैंने डाला ए बी सी, देन उसके बाद अगर मैं बाहर क्लिक करूँगा तो देखिए हमारा जो एरर मैसेज है वो थ्रो हो गया है। अब मैं यहाँ पर ऐड कर दूँगा at the rate and one two three four, ठीक है। तो हमारी जो मिनिमम मतलब एट कैरेक्टर वाली लिमिट थी वहाँ पर हमने कंप्लाई कर लिया है, ठीक है। और उसके अलावा हमारा अल्फ़ाबेट हो गया, स्पेशल कैरेक्टर हो गया और यहाँ पे नंबर हो गया। तो देखिए ऐसे हम जो है कि स्ट्रॉन्ग पासवर्ड के लिए वैलिडेशन लिख सकते हैं, ठीक है। तो अगर मैं अगर इससे ऊपर जाऊँ तो अभी देखिए अभी ये वैल्यू ये सब कुछ यहाँ तक ठीक है, ठीक है ना। बट अगर हम एक्सीड कर दें हमारी ट्वेंटी की लिमिट, अब चलते हैं ऊपर, ट्वेंटी की लिमिट एक्सीड होने के बाद भी हमारा एरर मैसेज यहाँ पर आ जाएगा।
ऑसम गाइस, ठीक है। तो अब हमारी बचती है लास्ट फील्ड, कंफर्म पासवर्ड। देखिए कंफर्म पासवर्ड के अंदर हमें एज सच कोई यहाँ पर जो है पैटर्न नहीं लिखना है। तो इसके अंदर हमें क्या करना है, बेसिकली हमें इंश्योर करना है कि ये जो इसके अंदर जो टेक्स्ट है ना, यहाँ पर जो हमने स्ट्रिंग लिखी हुई है, ठीक है, वो वाली स्ट्रिंग यहाँ पर एग्जैक्टली मैच होनी चाहिए। वो मैंने आपको इनिशियली दिखाया था कि हम पैटर्न में स्ट्रिंग भी दे सकते हैं, ठीक है। तो पहले तो हम यहाँ पर देंगे एरर मैसेज। एरर मैसेज देने के लिए मैं यहाँ पर लिख देता हूँ एरर मैसेज, और इसके अंदर हमारा एरर मैसेज क्या रहेगा guys, text password should be match, password should be match, या फिर आप कुछ भी दे सकते हो यहाँ पे, आपको पता है। आ, मैं सिर्फ दिखाने के लिए यहाँ पर एक एरर मैसेज दे रहा हूँ। देन उसके बाद पैटर्न के अंदर हम ऐड करेंगे हमारी इस वाले जो पासवर्ड फील्ड है इसकी वैल्यू, ठीक है। तो वो हमें कहाँ से मिलेगी, वो हमें मिलेगी स्टेट से, वैल्यू डॉट पासवर्ड। तो यहाँ पर आएंगे और यहाँ पर लिख देंगे हम वैल्यूज़ डॉट पासवर्ड। एंड यहाँ पर मैं कोमा लगाना भूल गया था, इसको मैंने कोमा लगा दिया है। इसको आप सेव करते हैं और चलते हैं अपने ब्राउज़र में, इसको टेस्ट करते हैं। तो यहाँ पर हम दे देते हैं A B C at the rate one two three four, ठीक है। अब नीचे भी हमें एग्जैक्ट मैच करवाना है, A B C at the rate one two three. अभी मैं यहाँ पे थ्री डाल देता हूँ, थ्री डाला मैंने, अभी मैच नहीं है, ठीक है। अब करेंगे फोर फोर। तो देखिए जब एग्जैक्ट मैच होगा ना, ठीक है, तो ही यहाँ पे हमारा एरर मैसेज जाएगा। मैं आगे कुछ भी ऐड कर दूँ, फाइव ऐड किया, देखिए अभी मैच नहीं है, हट गया। अब ये एग्जैक्ट मैच है तो हमारा यहाँ पर एरर मैसेज चला गया और ये फील्ड हो गई वैलिड। बट उसी के साथ ये जो हमारी पासवर्ड वाली फील्ड है ना, यहाँ पर हमारा टाइप क्या रहना चाहिए, यहाँ पर हमारा टाइप होना चाहिए पासवर्ड। अब चलते हैं इसको एक बार टेस्ट कर लेते हैं। तो देखिए हाँ, यहाँ पर हमारा जो पासवर्ड है हाँ, वो A B C at the rate one two three four, A B C at the rate one two three four, nice. तो गाइस अब एक फाइनल इशू जो हमें यहाँ पर एड्रेस करना है, let me just show you. मैं इसको एक बार रिफ्रेश करूँगा और देखिए अगर हम सब कुछ सही सही यहाँ पर फिल करते हुए जाएँ, मैंने यहाँ पर लिखा ए बी सी, ये वैलिड है। अब फिर हम बढ़ेंगे आगे, then A B C at the rate dot com, okay. Then password भी मैं एकदम ठीक दूंगा यहाँ पे, A B C at the rate one two three four. Then नीचे आऊँगा और यहाँ पर मैं दूंगा रॉन्ग पासवर्ड कंफर्म में, ओके। यहाँ पर मैं लिखता हूँ A B C at the rate one two three three लिख देता हूँ मैं। देखिए अब क्या है, इसके बाद कोई फील्ड तो है नहीं, ठीक है। इसके बाद डायरेक्ट ये सबमिट बटन है। अगर मैं सबमिट बटन पे क्लिक करूँगा तो उसके बाद ये एरर थ्रो करेगा कि पासवर्ड जो है वो मैच नहीं है, ठीक है ना, पासवर्ड मैच नहीं है। तो अभी देखिए बट द थिंग इज़ कि होना क्या चाहिए, ये थोड़ा सा मतलब सेंस नहीं कर रहा है, ये गलत गलत है। तो होना ऐसा चाहिए था कि जब हमने पासवर्ड हमारा मैच नहीं हुआ है ना, तो उसी टाइम पर हमारा यहाँ पर एरर मैसेज शो हो जाना चाहिए था। बेसिकली जब हम कंफर्म फील्ड के ऊपर क्लिक करेंगे ना, लाइक जब हम हमारी पासवर्ड वाली फील्ड फील्ड को फिल करके आगे बढ़ेंगे और हम इस पर क्लिक करेंगे तो उसी टाइम पर हमारा ये वाला मैसेज शो हो जाना चाहिए, पासवर्ड शुड बी मैच, ठीक है। तो उसके लिए हम यहाँ पर आएंगे input dot J S X में और यहाँ पर आके हम ऑन ब्लर के बाद एक मेथड और ऐड करेंगे ऑन फोकस। ऑन ब्लर मैंने आपको बता दिया था किस लिए होता है, तो ऑन फोकस जस्ट उसका अपोजिट होता है। जब भी हम किसी फील्ड पर फोकस करते हैं तो ये उस टाइम रन होता है, ठीक है। और यहाँ पर आके हमें कंडीशन ऐड करेंगे बेसिकली, तो हमें यहाँ पर चेक करना है कि ये कन मतलब जिस पे हम जिस फील्ड के ऊपर हम फोकस कर रहे हैं वो कंफर्म पासवर्ड वाली फील्ड है, और जब भी कंफर्म पासवर्ड वाली फील्ड होगी तो उस टाइम पर हम क्या करवा देंगे, आ, जो हमारी फोकस्ड स्टेट है उसको ट्रू करवा देंगे, ना कि ऑन ब्लर पर ट्रू करवाएंगे, ठीक है। तो उसके लिए कंडीशन लिखेंगे हम other props dot name is equal to confirm password, then and and लगा के यहाँ पे ये हम कॉपी कर लेंगे और इसको कर देंगे ट्रू, ठीक है। तो ये सिर्फ होगा हमारा कंफर्म पासवर्ड के केस में। तो देखिए मैंने इसको किया रिफ्रेश, देन उसके बाद A B C, then test at the rate Gmail dot com, then A B C at the rate one two three four, then आगे बढ़े। देखिए तो यहाँ पर आते ही हमारा एरर मैसेज शो होना स्टार्ट हो गया। तो गाइज़ आपको आई होप ये वीडियो पसंद आई होगी और आपको सब कुछ अच्छे से समझ भी आया होगा। तो गाइज़ प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। अब मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में।